न जाने क्यों चला आता हूँ मैं यहाँ बार बार, पता नहीं पेड़ों से मिलने आता हूँ या खुद से। बहुत सुकून है इन हवाओं में, शायद इसलिए चला आता हूँ मैं बार बार। और nameri में मेरे साथ है निरुदा, सत्य, अमित, उसके बाद विजय, नांडूदा, हेमंत। तो निरुदा कुछ बोलेगा? निरुदा बोलिए, nameri का एक्सपीरियंस के बारे में आप कुछ बोलिए, कैसा लगा अभी तक?
हम लोग अभी एक्चुअली इस बार मैं पहले ही बार मैं nameri जा रहा हूँ।
हाँ
अभी आधे रास्ते पहुँचा हूँ और साथ में दोस्त लोग साथ में आए हुए हैं और इसमें वहाँ पर जाकर भी क्या क्या देखने को मिलता है वो भी देखेंगे।
हाँ। अच्छा, इससे पहले आप nameri आए हैं क्या?
और फिलहाल तो नहीं, पहली बार मैं जा रहा हूँ nameri.
हाँ
और सुनने में है वहाँ पर बोटिंग कर सकते हैं, इस तरह से कुछ और भी है वहाँ पर हम लोग कर सकते हैं।
हाँ हाँ, यहाँ पे राफ्टिंग कर सकते हैं और trekking कर सकते हैं।
राफ्टिंग वगैरह भी हाँ सुने हैं, trekking भी कर सकते हैं।
हाँ, मेरे साथ है सत्य। सत्य भी कुछ बोलना चाहेगा। सत्य क्या कुछ बोला?
मैं भी इस बार मतलब पहली बार आया हूँ यहाँ पे मैं, और हम लोग सब कुछ सामान लेके आए हैं, चिकन और फिश मछली सब वगैरह हम लोग का गाड़ी में है।
अभी हम लोग nameri जा रहे हैं, nameri पहुंच गए हैं और यहाँ पे हम लोग अभी राफ्टिंग करेंगे, river rafting और trekking करेंगे।
बोलेगा भी नहीं।
हाँ
पूरा पूरा फ्राई हो गया। ये मतलब मिसिंग स्टाइल में है, मिसिंग बोरो कार्बी जो मतलब पूरा के जो चिकन खाता है ना।
हाँ। तो यहाँ से आप देखते वो दिखाई दे रहा है आपको, शायद दिखाई दे रहा है वो घर जो है वहाँ पे आपको वहाँ से trekking के लिए आपको जाना पड़ेगा। और ये सामने से आपको बोट ले जाएगा उस पार।
उस पार। उसके बाद उधर से आपको पैदल चल के जाना पड़ेगा वहाँ तक। वहाँ से आपको चल के जो फॉरेस्टर एक मील आपके साथ रहेगा, उसके साथ आप पूरा ये जंगल जो है tiger reserve है nameri का, तो यहाँ से आप लोग ना पूरा घूम सकते हैं। trekking का टाइम है 2 घंटा। 2 घंटा के अंदर आपको trekking का पूरा कंप्लीट करना होगा। 4 किलोमीटर या 5 किलोमीटर का पूरा इलाका है। इलाका बहुत बड़ा है, लेकिन आपको 4 या 5 किलोमीटर ही आपको trekking करने को मिलेगा। तो आप लोग आइए और इसमें trekking और राफ्टिंग कर सकते हैं। इसके लिए nameri मतलब बहुत ही अच्छा है राफ्टिंग के लिए और trekking के लिए। अभी मैं ड्रोन का शॉट दिखाऊंगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो आप comment कीजिए, like कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए और subscribe तो करिएगा ही। तो वही बोलते हैं मालूम पड़ गया। इसको देख सकते हैं, मतलब कुछ दिन पहले यहाँ पे एलिफेंट आया हुआ था और हम लोग को हमें सावधान से जाना पड़ेगा बहुत ही, क्योंकि कोई ठीक नहीं है। एलिफेंट अगर पास में भी रहे तो उन लोग ना ऐसा रहते हैं कि साउंड भी नहीं निकलता है और सामने भी रहते हैं तो पता नहीं चलेगा, इसलिए बहुत ही सावधानी रखना पड़ेगा हम लोगों को। तो अभी हम लोग ना जंगल की ओर जा रहे हैं trekking के लिए। तो हम लोग को अभी बहुत ही अच्छा लग रहा है और देखते हैं कि आगे हम लोगों को क्या क्या मिलता है। अभी तक तो हम लोगों को कुछ मिला नहीं है, सिर्फ जंगल ही जंगल है और बहुत ही घना जंगल है। तो हम लोग देखते हैं कि क्या क्या मिलता है हम लोगों को।
subscribe कीजिएगा और देखते रहिएगा। बहुत अच्छा चीज़ है, assam का काजीरंगा और nameri का नेशनल पार्क है, आप लोग देखिएगा।
तो मैं बताना चाहता हूँ कि यहाँ पे अभी आप देख सकते पूरा यह सूखा हो गया है, यहाँ पे पूरा पानी सूख गया है। और इधर राफ्टिंग करने के लिए आपको ये जो नदी है उसमें राफ्टिंग करता है और इधर आप सूखा हो जाता है। और बारिश का टाइम में यहाँ पर राफ्टिंग नहीं होता है क्योंकि यहाँ पर पूरा ज़्यादा मतलब फ्लड हो जाता है, इसके वजह से राफ्टिंग यहाँ पे सीजन है। अभी का सीजन में आपको राफ्टिंग करने के लिए बहुत ही अच्छा टाइम है।
अभी हम लोग जाने का टाइम हो गया और यहाँ से हम निकल रहे हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये ज़रूर बोलिएगा।
अरे
और किसी के पास में पैसा नहीं है, हम लोग जो भी सामान ले आए उसको बंधक देके भी पार
क्या होगा क्या नहीं, हम लोग गिर भी स्कॉर्पियो दे सकते हैं,
पार्क घूमेंगे ना, तो हम लोग अभी <laughs>
সতী অহা নাই, সতী অহা নাই,
हम लोग स्कॉर्पियो गिर भी दे सकते हैं।
तो जितना भी जो है अच्छा लगा हम लोग को nameri घूम के।
সতী অহা নাই, এই সতী অহা নাই কিন্তু।
तो बहुत।
Do wear your seatbelts for a safe drive.
Bye bye Nameri. এই আমাৰ মাজত অমিত জানি ডাঙৰীয়া, আপুনি যে আজি nameri আহিছে, সঁচাকে কেতিয়াবা ভাবিছিলে নেকি আমি
খাবো।
নাই, মই আজি প্ৰথমে nameri আহিলোঁ।
nameri আহিম বুলি?
মই ভাবিছিলোঁ nameri চাগে জেগাটো কিবা বহুত ভাল হ'ব, কিবা হোটেল চোটেল থাকিব, দোকানদাৰ ভাল থাকিব, সেনেকুৱা একো পোৱা নাই।
হয়।
আহি খালি পাতকল চালোঁ, পালোঁ, পানী পালোঁ।